हाई अब्रीवन आज मैं केमेस्ट्री का पेपर नीट 2021 का डिसकस करने जा रही हूं मैंने भी नीट 2021 दिया था and I am scoring 156 out of 180 in chemistry section और इसका मतलब यह हुगा कि मेरे जो questions थे 40 सही है और जो है 4 गलत हुए हैं और एक मैंने question जो है छोड़ दिया था तो यह जो मेरे question जो जादे तर गलत हुए है ना वो मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चों के questions सही हुए होंगे और जो जादे तर बच्चों के गलत है वो मुझे लगता है मेरे सही में तो यह जैसे एक RBC वाला था यह तो काफी simple question था लेकिन पता नहीं क्या और दिमाग आया मतलब दो option में confused हो गई 1 और 1 और 2 option में तो फिर मैंने second कर दिया और यह BF3 वाला तो काफी simple question काफी बार पढ़ते में हम लोग इसको तो लेकिन क्या हुआ था कि इसमें मुझे लगा backbonding होगा और backbonding के बाद जो है यह fluorine जो होगा अपना 2 electron दे देगा इनके पास 8 electron हो जाएंगे तो मैंने इस हिसाब से सोचा था लेकिन यह दोनों question मेरे गलत हुए थे और यह आप इधर देख सकते हैं इधर की questions तो सही थे इधर तो मुझे easy लग रहा था और यह मेरा question जो है गलत हुए था यह तो काफी मतलब की simple question था और इसका जो है वेरलीन कुराइड ही होगा लेकिन क्या कहते हैं इसमें पता नहीं क्या हो गया था मतलब पता नहीं क्यों concept लगा दिया था मैंने इसमें आईनी character मतलब देखने लग थी यह मुझे कुसमाल में इन नहीं आया उस time दिमाग की काम नहीं किया तो यह मेरा questions गलत हो दिया और यह 74 जो blast furnace वाला question था यह काफ जोगा तो फिर मुझे लगा कि यार वैसे भी paper इस time 2020 का cutoff देखके लग रहा था यार वैसे बहुत हाई levels का जा रहा है cutoff और अगरम अटेंप नहीं करेंगे तो फिर क्या पता और भी selection हमारा नहीं होने का chances बढ़ जाएंगे तो इसले फिर मैंने इसको attempt किया और यह मेरा question मुझे लगता है काफी लोगों का गलत हुआ होगा क्योंकि यह बहुत ही कल्कुलेटिव question था और इन्होंने मतलब कि आपको calculate करने के बाद राउंड-off करना पड़ेगा तब चाहिए अंसार आएगा तो यह मेरा गलत है यह मुझे लगता है maximum लोगों का गलत ही हुआ होगा क्योंकि इन्होंने इतना close option दे रखा था और इतना time नहीं था क्योंकि फिजिक्स पर पेपर इस बार काफी लेंदी आ गया था तो यह वाला question मेरा मतलब की वैसे भी मुझे इस question को छोड़ना ही था लेकिन क्या कहते है एक बार जिससे नहीं होता है मैं paper जो होता है मैं दो round में करती हूं first and second round में तो जो second round में यह question मेरे को दिखा ही नहीं पता नहीं इतना मतलब की मतलब जल्दी जल्दी हो गया था कि फिजिक्स भी करनी थी और फिजिक्स तो काफी मतलब की लेंदी थी तो इसलिए मतलब यह question चोल गया और अच्छा हूं मुझे लगता है चोल गया दरवास नहीं मैं गलत त्यों पेख बनने थी धी तक दिख देख विल्दी जो करने था था मुंस पर बाउटा है था इस नहीं में पूंक्षू हूं एज लोगता है बावताब की लावताट